आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हमें दिए गए ऑप्शंस को देखकर बताना है कि Echidna में इनमें से कौन सा रेप्टिलियन कैरेक्टर हम देख सकते हैं। रेप्टिलियन कैरेक्टर मतलब रेप्टाइल्स में पाया जाने वाला कैरेक्टर, जबकि Echidna जो है कॉमनली इसको स्पाइनी एंटीटर के नाम से भी हम जानते हैं, और ये हमारे एनिमल किंगडम के अंदर मोनोट्रेमेटा नाम के एक ग्रुप में आ जाता है। अब मोनोट्रेमाटा क्या है? ये असल में मैमल्स की जो क्लास होती है उसके अंडर हमने एक ऐसा ग्रुप बना रखा है, प्रोटोथीरियंस भी इसके मेंबर्स को हम कहते हैं, जिसमें थोड़े प्रिमिटिव टाइप के मैमल्स को हम प्लेस करते हैं। ये तो हम जानते हैं कि एनिमल किंगडम के सबसे एडवांस, सबसे वेल डेवलप्ड एनिमल हमारे मैमल्स होते हैं, लेकिन कुछ ऐसे मैमल्स हैं जो कि एक टिपिकल मैमल के कैरेक्टर्स शो नहीं करते, अभी भी थोड़े प्रिमिटिव हैं, रेप्टाइल्स जैसे सिमिलर लगते हैं, तो उन्हें हम मोनोट्रेमेटा के अंडर डाल देते हैं, जिसमें हमारे Echidna और प्लैटिपस जैसे कुछ गिने चुने लिविंग मेंबर्स रह गए हैं। तो यहाँ पर हमें जो ऑप्शंस दिए हुए हैं, पहले कह रहे हैं प्रेजेंस ऑफ हेयर। अब हेयर रेप्टाइल्स का कैरेक्टर तो है नहीं, सिर्फ मैमल्स की स्किन के सरफेस पे हमें हेयर मिलते हैं, तो ये हमारा आंसर नहीं होगा। उसी तरह से मैमरी ग्लैंड्स, यानी फीमेल बॉडी में पेयर्ड मिल्क प्रोड्यूसिंग या मिल्क सिक्रीट करने वाली जो ग्लैंड्स होती हैं वो अगेन मैमल्स का कैरेक्टर है, सिर्फ मैमल्स में पाई जाती हैं, तो ये भी रेप्टाइल्स के लिए सही नहीं है। ऑप्शन सी यहाँ पर सही हो जाएगा, क्योंकि लास्ट में क्या लिखा है, प्रेजेंस ऑफ विविपेरी। विविपेरस हम उन एनिमल्स को कहते हैं जो रिप्रोडक्शन के बाद में डायरेक्टली यंग वंस को बर्थ देते हैं, अंडे देने के बजाय। जबकि देखा जाता है कि हमारे जो मोनोट्रेम्स होते हैं, जो मोनोट्रेमेटा के अंदर प्लेस्ड हैं, ये मैमल होने के बावजूद भी एग्स ले करते हैं, ओवीपेरस होते हैं। तो ये कैरेक्टर अगेन इनमें रेप्टाइल्स जैसा हो गया। हालाँकि ज़्यादातर मैमल्स हम देखेंगे विविपेरी शो करेंगे, यंग वंस को बर्थ देंगे, अंडे नहीं देते। फिर भी Echidna जो है, ये हमारा स्पाइनी एंटीटर जो है, ये एग्स ले करता है, एक एग लेइंग मैमल है प्लैटिपस की तरह, तो विविपेरी भी गलत हो गया यहाँ पर। ऑप्शन सी सही, इसीलिए क्लोएका हम कह सकते हैं एक तरह का अपर्चर होता है एनिमल की बॉडी में, यह एक कॉमन ओपनिंग होती है जिसके थ्रू इसकी बॉडी के तीन सिस्टम एनवायरनमेंट की तरफ ओपन होते हैं। इसका डाइजेस्टिव सिस्टम यानी इसका एलिमेंट्री कैनाल, फिर इसका एक्सक्रीटरी सिस्टम यानी वेस्ट को थ्रो आउट करना, और इसका रिप्रोडक्टिव सिस्टम यानी गैमीट्स का एक्सचेंज। ये तीनों ही चीज़ें क्लोएका नाम के इस एक सिंगल अपर्चर के थ्रू होती हैं, लेकिन मैमल्स का कैरेक्टरिस्टिक ये नहीं है, ये हमें रेप्टाइल्स में मिलता है, लेकिन क्योंकि हमारा Echidna एक मोनोट्रेम है, प्रिमिटिव टाइप का मैमल है, इसीलिए इसमें हमें ये मिलेगा। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो गया।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक। दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।